नवरात्रि का पूरा समय उतना ही अद्भुत माना जाता है जितना कि गंगा जल की हर एक बूंद। दोस्तों, नवरात्रि का पर्व मां दुर्गा को समर्पित है। इसे शक्ति का महापर्व भी कहा जाता है और नवरात्रि के दिन जितना ज्यादा हो सके सारे कामों को त्याग कर अगर कोई भक्त विशेष तौर से माता रानी को प्रसन्न करने में लग जाता है तो उसकी कुंडली के बारे न्यारे हो जाते हैं। साक्षात माता रानी उसके जीवन में प्रवेश कर जाती है और मां लक्ष्मी का उसके घर में आगमन हो जाता है। इसी वजह से नवरात्रि का विशेष महत्व रहता है। इसी तरह से नवरात्रि के समय में बताया जाता है कि जिस प्रकार आप अच्छे कार्य करके माता रानी को प्रसन्न कर सकते हैं, तो दूसरी चीज है कि इस दिन कुछ कार्य ऐसे हैं जिन्हें करने के लिए कतई मना किया जाता है। इन चीजों का अगर आप नवरात्रि के दिन पालन करते हैं तो परिवार में खुशियां रहती हैं, अन्यथा आपको दुख की प्राप्ति भी हो सकती है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि कितना भी जरूरी क्यों ना हो जाए, कोई आपसे इन चीजों को अगर उधार मांगे तो नवरात्रि के पावन अवसर पर भूल कर भी ये चार चीजें कभी किसी को ना दें, अन्यथा आपके परिवार में कंगाली देखने को मिल सकती है। माता रानी क्रोधित हो सकती है, माता लक्ष्मी आपके घर का त्याग कर सकती है, वो रुष्ट हो जाएंगी। दोस्तों, आज के समय में उधार देना या लेना हर व्यक्ति के जीवन में जरूरी सा हो जाता है। कोई किसी को उधार देता है तो इस बात के लिए कि उन्हें उनके जीवन में अच्छी चीजें वापस प्राप्त हो सके तो इसकी वजह से उधार देते हैं। तो कुछ व्यक्ति सामाजिक सरोकार निभाने के लिए उधार देते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं, खास तौर पर नवरात्रि के दिन आप अगर ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में कंगाली विद्यमान हो जाती है। इसलिए से कम नवरात्रि के दिन तो ऐसा ना करें। और दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहली चीज की नवरात्रि पर। सबसे पहली चीज तो यह है कि माता रानी से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई चीज आप किसी भी व्यक्ति को उधार ना दें। जैसे कि माता रानी से जुड़ा किसी भी प्रकार का फल, माता रानी से जुड़ा किसी भी प्रकार का वस्त्र और माता रानी से जुड़ी पूजा की सामग्री आप भूल कर भी किसी को उधार या फिर दान के तौर पर भी कभी ना दें, क्योंकि माना जाता है कि अगर आप इस प्रकार की सामग्री दूसरे व्यक्ति को दे देते हैं तो आपके घर से माता रानी दूसरों के घर चली जाती है और आपको वो नहीं प्राप्त हो पाता जो माता रानी नवरात्रों में आपके लिए करने वाली थी। तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, इसी तरह नवरात्रि के पावन दिन को धन प्राप्ति का सबसे बड़ा दिन भी कहा जाता है। माता रानी साक्षात आपके घर के अंदर आगमन करने के लिए आती है, तो इस बात का ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए कि नवरात्रि के दिन भूल कर भी कोई व्यक्ति आपसे उधार धन मांगने के लिए आता है तो आपको उसे उधार पैसा नहीं देना चाहिए और नवरात्रि के दिन आपको किसी अन्य व्यक्ति से उधार भी नहीं लेना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि नवरात्रि के दिन आप जो पैसा उधार देते हैं या लेते हैं तो वो धन कभी लौट कर नहीं आता, बल्कि इस समय धन देने वाला और लेने वाला दोनों कर्ज में डूब जाते हैं। आपके ऐसा करने से माता लक्ष्मी आपका साथ हमेशा के लिए छोड़ देती हैं। दोस्तों, वही नवरात्रि पर माता रानी को पान सुपारी चढ़ाने का तथा लौंग अर्पित करने का महाविशेष दिन माना जाता है और माता को खास तौर पर लाल चीजें चढ़ाई जाती हैं। इस बात का ध्यान रखें, नवरात्रि के दिन माता को चढ़ाने के अलावा कोई व्यक्ति एकदम सुबह सुबह के समय आपसे पान का पत्ता या फिर लौंग, दूध, दही, छाछ या फिर संध्या काल के समय उधार मांगने के लिए या फिर ऐसे ही मांगने के लिए आ जाता है तो आपको भूल कर भी किसी अन्य व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। अगर आप माता रानी को चढ़ाने के अलावा कोई ऐसा काम करते हैं तो मान लीजिए आपके घर की लक्ष्मी दूसरों के घर चली जाती है और साक्षात माता दुर्गा के क्रोध का आपको सामना करना पड़ सकता है।
दोस्तों, अगर आप किसी व्यक्ति को गिफ्ट देना चाहते हैं या फिर गिफ्ट के तौर पर कोई चीज है देना चाहते हैं, तो खास तौर पर नवरात्रि के दिन भूल कर भी आपको किसी को भी अपनी पहनने वाली घड़ी या फिर आपको बाजार से नई घड़ी खरीद कर आपको नहीं देना चाहिए, क्योंकि हर व्यक्ति के साथ उसका समय अच्छा या बुरा चलता रहता है। इसीलिए आपको घड़ी किसी से लेनी भी नहीं चाहिए। अगर किसी व्यक्ति का समय अच्छा है या आपका भी समय अच्छा चल रहा है और अगर आप किसी अन्य व्यक्ति को अपना समय दे देते हैं तो आपको आने वाले समय के अंदर अच्छे परिणाम देखने को नहीं मिलते हैं। इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, इसी तरह नवरात्रि के पवित्र त्योहार में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके घर की सुख समृद्धि से जुड़ी होती हैं। तो ऐसे में वो चीजें आपको किसी को भी उधार नहीं देना चाहिए, वो भी संध्या काल होने के बाद, जैसे कि कोई आपसे शहद, चंदन तथा गंगा जल, दूध, दही या फिर उधार पैसे भी मांगने के लिए आता है तो जब सूर्य उदय होता है, नवरात्रि की सुबह सुबह या फिर सूर्यास्त हो जाता है, तब ऐसे में इन दोनों समय में आपको घर की समृद्धि दूसरों को भूल कर भी कभी नहीं देना चाहिए। माना जाता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर की सुख समृद्धि तथा माता लक्ष्मी दूसरों के घर चली जाती है और वहीं माता रानी भी आपके घर में आते आते वापस लौट जाती है और आपको उसका अच्छा परिणाम देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, इसी तरह नवरात्रि के पवित्र समय में आपको उन बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए जो दान पुण्य से जुड़ी होती है। दान पुण्य करना हिंदुस्तान की परंपरा रही है। हर व्यक्ति दान पुण्य करके नवरात्रि के पवित्र त्योहार का लाभ उठाता है, लेकिन खास तौर पर नवरात्रि के दिन आपको दो प्रकार के वस्त्र ना तो खरीद कर लाने चाहिए और ना ही किसी व्यक्ति से लेना चाहिए और ना ही किसी व्यक्ति को देना चाहिए। इसके अंदर पहली चीज तो होती है काले और सफेद कपड़े। आप विशेष रूप से ध्यान रखें, भूल कर भी किसी सुहागिन महिला को सफेद कपड़े उधार या फिर दान दक्षिणा के तौर पर नहीं देने चाहिए। माना जाता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो उसके वैवाहिक जीवन को यह प्रभावित करता है और उसके वैवाहिक जीवन में दुख आ जाते हैं। तो इसी वजह से इसका ध्यान रखना बहुत ही आवश्यक है। दोस्तों, दान करने के लिए हर कोई आगे आता है। विशेष तौर पर काले कपड़े आप किसी को भी दान के तौर पर या फिर उधार के तौर पर नवरात्रि के दिन नहीं देने चाहिए। इस दिन थोड़े बहुत फटे कपड़े भी दान नहीं देना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति के जीवन में कंगाली आ जाती है और देने वाले व्यक्ति के जीवन में राहु दोष लग जाता है और साक्षात माता रानी उस व्यक्ति से क्रोधित होने लगती है। तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, नवरात्रि के पावन अवसर पर हम माता रानी से जुड़ी कई ऐसी वस्तुएं लाते हैं जो हमारे घर परिवार के लिए बहुत ही शुभ होती है, जैसे कि मूर्ति आदि। ऐसे में चाहे कुछ भी हो जाए, नवरात्रि के पावन अवसर पर अपने घर से माता रानी से जुड़ी कोई भी चीज कभी किसी को नहीं देना चाहिए। उसे हमेशा संभाल कर रखें, नहीं तो आप कंगाल हो जाएंगे। हाँ दोस्तों, महिलाओं की आदत होती है कि जब रसोई के अंदर किसी भी प्रकार का सामान कम या ज्यादा होता है तो अपने आस पड़ोस में मांगने के लिए आ जाते हैं, जैसे कि तेल, घी या फिर अपने घर की हल्दी। ये तीनों चीजें सौभाग्य का प्रतीक मानी जाती हैं। जिस घर में ये चीजें होती है, माना जाता है कि नवरात्रि के बाद उस घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो नवरात्रि के दिन अपने घर से ही किसी को भी भूल कर भी इस प्रकार की चीजें आपको उधार ना तो देना चाहिए और ना ही किसी से लेना चाहिए। अगर आप ये गलती करते हैं तो देखते ही देखते आपके घर परिवार पर दुखद परिणाम देखने को मिल सकते हैं और आपके घर की सुख समृद्धि दूसरों के घर चली जाती है।
दोस्तों, नवरात्रों में कोई ऐसा पौधा भूलकर भी मत दे देना जो धार्मिक आस्था से जुड़ा होता है, जैसे कि तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा अपने घर का कभी किसी को नहीं देना चाहिए। खास तौर पर नवरात्रों में तुलसी का पौधा कभी किसी को मत देना, नहीं तो आपके घर की सुख समृद्धि दूसरों के घर चली जाएगी। दोस्तों, नवरात्रि के दिन अगर आप किसी व्यक्ति को दान देने की सोच रहे हैं तो आप नए कपड़े दे सकते हैं। काले और सफेद रंग को त्याग कर जो आपके अपने पहने हुए और अपने पुराने कपड़े भूलकर भी किसी को भी दान के तौर पर या फिर पहने हुए कपड़े किसी को भी ऐसे ही नहीं देना चाहिए। अगर आप अपने कपड़े किसी अन्य व्यक्ति को देते हैं तो याद रखिए, कपड़ों के साथ साथ आपकी समृद्धि जुड़ी हुई होती है। अगर वो दूसरों के घर चली जाती है तो आपको इस प्रकार का सामना करना पड़ सकता है जो आपके परिवार के लिए अच्छे नहीं होते। इसीलिए इस बात का ध्यान रखें और आप चाहे तो नवरात्रि के दिन कपड़े आप बाजार से नए खरीद कर दे सकते हैं। दोस्तों, ये गलती कभी मत करना। नवरात्रि के दिन बासी रोटी दान नहीं करना चाहिए, ना ही किसी जानवर को खिलाना चाहिए। बासी रोटी हमेशा बासी ही कहलाती है। इसीलिए अगर आप माता रानी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में ताजी रोटी तथा ताजे बने चावल ही खिलाने चाहिए। इससे समस्त देवी देवता बहुत खुश होते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के दिन सुहागिन महिला की माता लक्ष्मी से जुड़ी चीजें आती हैं जो सुख समृद्धि को बढ़ाती हैं और यही चीजें माता लक्ष्मी को आमंत्रित करने का कार्य करती हैं। तो ऐसी चीजों से जुड़ी हुई कोई भी वस्तु आपको किसी भी महिला को नहीं देना चाहिए। सुहागिन महिलाएं विशेष तौर से ध्यान रखें कि आपके माथे पर लगाने वाला सिंदूर तथा गले में धारण करने वाला मंगलसूत्र और तीसरी चीज अपने पैरों में पहनने वाली पायल और चौथी चीज पैरों का बिछुआ और चूड़ियां भी जो सुहाग का प्रतीक मानी जाती है। ये पांच चीजें किसी भी सुहागिन महिला को भूलकर भी ऐसे ही चाहे आपकी बहन ही क्यों ना हो, पहनने के लिए नहीं देना चाहिए और ना ही किसी अन्य महिला की पहनने के लिए आपको लेना चाहिए। इस बात का ध्यान रखेंगे तो निश्चित तौर पर आपको इसका प्रभाव देखने को मिल जाएगा और देखते ही देखते माता रानी की विशेष कृपा भी आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, नवरात्रि के दिन अपने घर का मोर पंख कभी किसी को ना दें, नहीं तो आपके घर की सुख समृद्धि दूसरों के घर चली जाएगी। माता रानी की चौकी पर मोर पंख अवश्य लगाया जाता है, बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। नवरात्रि के दिन मोर पंख उपहार में देने से उल्टा व्यक्ति अपना सब कुछ खो बैठता है। आपका धन किसी दूसरे व्यक्ति के घर चला जाता है। ऐसा ना करें। दोस्तों, आपके बुजुर्ग अगर आपको धन दे गए हैं या सोना, चांदी, रुपया, पैसा दे गए हैं तो कभी किसी को ना दें। उसे आशीर्वाद के रूप में संभाल कर रखें। इससे माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है और आपको धन से मालामाल कर देती है। दोस्तों, जो व्यक्ति अगर नवरात्रि के दिन डेली वाले नमक को दान करता है तो उसके बारे न्यारे हो जाते हैं। माता रानी की कृपा सदैव उसके ऊपर बरसती है। नवरात्रि के दिन नमक का दान हर हाल में आपको करना चाहिए। अगर आपको सुख समृद्धि की इच्छा है और आपको माता लक्ष्मी की कृपा पाना है तो नवरात्रि के शुभ अवसर पर नमक का दान करना ना भूलें। नमक का दान करने से पहले उसमें दक्षिणा अवश्य डालें तथा थोड़े चावल भी दान करें। नमक का दान सर्वश्रेष्ठ और मंगलकारी माना जाता है। आप रातों रात अपना भाग्य बदल सकते हैं। दोस्तों, अगर आप वाकई में माता रानी से प्यार करते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखे जय माता दी। माता रानी आपकी सभी मनोकामना अवश्य पूर्ण करेंगी। मां के लिए एक लाइक तो बनता है।